साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, दासी आशा करती है कि आप सभी सतगुरु माता जी की असीम कृपा से अपने अपने घरों में बहुत खुश होंगे, सुखी होंगे। और दासी यही चाहती भी है कि सबका भला करो भगवान, सबका सब विधि हो कल्याण। साध संगत जी, रामायण में एक कहानी आती है कि एक बार भगवान राम जी और लक्ष्मण जी एक सरोवर में नहाने के लिए गए। नहाते समय उन्होंने अपने अपने धनुष बाहर नदी के तट पर गाड़ दिए। जब वे स्नान करके बाहर निकले तो लक्ष्मण जी ने देखा कि उनकी धनुष की नोक पर खून लगा हुआ है। उन्होंने भगवान श्री राम जी से कहा, भ्राता, लगता है कि अनजाने में हमसे कोई हिंसा हो गई है। जब दोनों ने मिट्टी हटाकर देखा तो पता चला कि तो वहाँ पर एक मेंढक मरने की अवस्था में था। भगवान श्री राम जी ने करुणावश मेंढक से कहा, तुमने आवाज़ क्यों नहीं दी? कुछ हलचल छटपटाहट तो करनी थी, हम लोग तुम्हें बचा लेते। जब सांप पकड़ता है तब तो तुम खूब आवाज़ लगाते हो, धनुष लगा तो क्यों नहीं बोले? मेंढक बोला, प्रभु जब सांप पकड़ता है तो मैं भगव-, भगवान राम जी को पुकारता हूँ, तब मैं आपको याद करता हूँ। एक आशा होती है, एक विश्वास होता है कि प्रभु मेरी पुकार अवश्य सुनेंगे। पर आज देखा कि साक्षात भगवान श्री राम जी स्वयं धनुष लगा रहे हैं, तो किसे पुकारता? कौन मेरी सुनने वाला आपके सिवाय है? आपके सिवाय तो किसी का नाम याद नहीं आया। बस इसे अपना सौभाग्य समझकर मैं सहता रहा। सच्चे भगत जीवन के हर पल को भगवान का आशीर्वाद मानकर उसे स्वीकार कर लेते हैं। सुख और दुख प्रभु की कृपा का परिणाम मानते हैं। संतों महापुरुषों, सुख और दुख तो हमेशा आते ही रहते हैं, हर किसी के भाग्य में आते ही रहते हैं।
सिर्फ सुख नहीं होता, कभी हर किसी के भाग्य में सिर्फ सुख नहीं होता और कभी हर समय दुख नहीं रहता। यह सुख और दुख सब भगवान के ही हाथ में होते हैं, इसलिए हमें हमेशा प्रभु का नाम जपते रहना चाहिए। जब हम प्रभु का नाम जपते हैं तो दुख भी दुख नहीं लगता। और ये प्रभु अपने भगत की, अपने संत की हमेशा रक्षा करते हैं। जिस तरह माता पिता अपने बच्चों को किस तरह पालते हैं, अगर उन्हें कोई कष्ट हो जाता है तो माता पिता किस तरह उनका ध्यान रखते हैं, इसी तरह ये सतगुरु निरंकार हमारा माता पिता, भाई बंधु सब कुछ है। और ज़रा सा भी हमें कोई कष्ट आ जाता है तो ये सतगुरु निरंकार हमारी रक्षा करते हैं। हम इसकी छत्र छाया में बैठे हैं, हमें किसी भी प्रकार की कोई चिंता नहीं होती। जिस तरह वो मेंढक ने अपने आप को भगवान श्री राम जी के समर्पण कर दिया, इसी तरह हम भी सतगुरु निरंकार के आगे अगर समर्पित हैं, हमने सरेंडर किया हुआ है, तो हमें कोई भी दुख सताएगा ही नहीं, हमें दुख लगेगा ही नहीं, क्योंकि ये सतगुरु निरंकार हमारे साथ है, हमारे अंग संग है, हर पल हमारी हर कदम पे ये रक्षा कर रहा है। हम इसको हर पल अपने मन में बसाए रखें, इसका सिमरन करते रहें, अच्छे कर्म करते रहें। यही अच्छे कर्म ही साथ जाने हैं और कुछ भी साथ जाने वाला नहीं है। इसलिए संत महात्मा हमेशा हमें यही समझाते हैं कि हे इंसान, ये नाम की दौलत जितनी है तू इकट्ठी कर ले, ये धन माया महल माड़ियाँ सब यहीं रह जानी है, कुछ भी साथ जाने वाला नहीं है। अगर तेरे साथ जाएगा तो ये इकट्ठा किया हुआ नाम सिमरन ही तेरे साथ जाएगा, इसी ने ही तेरे काम आना है। फिर तू जितना भी इकट्ठा कर सकता है इसको इकट्ठा कर, इसके साथ अपना प्यार बना, और यही असली धन दौलत तेरी ये नाम सिमरन है। इसके साथ तू जुड़ जा, सतगुरु निरंकार की शरण में आ जा और ये सिमरन कर। सिमरन को जितना भी इकट्ठा कर सकता है तू इकट्ठा कर ले, अच्छे कर्म कर, किसी का दिल नहीं दुखाना। हमें सतगुरु यही समझाते हैं।
हमने मीठी बोली बोलनी है। ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए। मीठा बोलने से सतगुरु सच्चे पातशाह कहते हैं कि दूसरों को भी सुख चैन पहुंचा सकते हो, दूसरों को भी ठंडक दे सकते हो। आपने मीठा बोलना है। सतगुरु खुद कर्म करके हमें दिखाते हैं किस तरह हमें प्यार से सतगुरु देखते हैं, प्यार से बोलते हैं। वो खुद कर्म करके हमें दिखाते हैं कि हमने सबके साथ प्यार से रहना है, प्यार की भाषा बोलनी है। Satguru mata Savinder Hardev ji maharaj सतगुरु रूप में प्रकट हुए तो उन्होंने पहले दिन ही हमें यह कहा कि आप सबने प्यार के साथ रहना है, प्यार के साथ रहोगे, इस मिशन को बढ़ाओगे तो सतगुरु बाबा जी बहुत ही खुश होंगे। सतगुरु बाबा जी यही चाहते थे कि हमने प्यार ही प्यार बांटते चले जाना है। अगर हम किसी को प्यार देंगे तो हमें प्यार मिलेगा और अगर हम नफ़रत देंगे तो हमें नफ़रत ही मिलेगी। इसलिए हमने प्यार ही प्यार बांटना है। अगर हम अपना प्यार लेना चाहते हैं तो पहले हम प्यार देना सीखें। जब हम प्यार देंगे तो हमें प्यार ही मिलेगा। इस तरह राजमाता जी कहते हैं कि चीनी की बोरी में से चीनी ही निकलती है, जहाँ से मर्जी उसको खोल कर देख लो, नमक की बोरी में से नमक ही मिलेगा। इसी तरह जिसके पास जो होगा वो वही देगा। जो संत महात्मा होते हैं उनके पास तो परोपकार की भावना ही होती है, वो परोपकार ही करते चले जाते हैं। उनके पास तो मीठी वाणी ही होती है, वो मीठी वाणी ही बोलते चले जाते हैं। उनके पास प्यार होता है, वो प्यार ही देते चले जाते हैं। जो जिसके पास होता है वो उसको वही दे सकता है। इसलिए हम सतगुरु के कहे अनुसार अपना कर्म करते चले जाएं और सुखी होने का यही साधन है हमारे पास। सतगुरु ने हमें ये ज्ञान बख्शा है। हम तो अवगुणों से भरे हुए थे, पता नहीं सतगुरु को हमारा कौन सा अवगुण भा गया। गुण तो हमारे अंदर है ही नहीं था और सतगुरु ने हमारे अवगुण पर भी खुश होकर हमें ये ब्रह्म ज्ञान दे दिया। हम सतगुरु का जितना भी शुक्रिया करें उतना ही कम है। हमारी तो जुबान बड़ी छोटी है, लेकिन इसके गुणों का कोई अंत नहीं है। इसकी रहमतें बहुत हैं।
मेरी इन आँखों ने चमत्कार देखा है, मुर्शद की तलियों में परवरदिगार देखा है। हम ही नहीं तड़पते इनको मिलने के लिए, इनको भी हमसे मिलने के लिए बेकरार देखा है। हम ही नहीं तड़पते, ये भी हमारे से मिलने के लिए बहुत बेकरार रहते हैं। इनको भी हमारे साथ बहुत प्यार है। हम इनकी तरफ एक कदम बढ़ाते हैं तो सतगुरु हमारी तरफ सौ कदम चल कर आता है। लेकिन हम एक कदम बढ़ाए तो सही, हम इनकी, इनको आवाज़ तो लगा के देखें, ये हर पल हमारे साथ है। जैसे महाभारत में आपने देखा कि द्रौपदी ने अपनी साड़ी का एक छोटा सा पल्लू पाड़ कर भगवान श्री कृष्ण जी को पट्टी बांधी थी, तो भगवान श्री कृष्ण जी ने कैसे साड़ियों के ढेर लगा दिए। ये सतगुरु सच्चा पातशाह बड़ा दयालु है। हम थोड़ी सी भी अगर इस दर पे आके सेवा करते हैं तो ये सेवा सतगुरु को बहुत महंगी पड़ती है। सेवा सतगुरु कई सेवा जो करते हैं, अगर कोई इस दर पे आके सौ रुपये की सेवा करता है तो सतगुरु उसको कई गुना करके उसको देता है, वापस लौटाता है। सतगुरु के कभी भी किसी का बकाया नहीं रखता। एक बार इस दर पे जो हो जाता है इसका, ये उसका बन जाता है। सतगुरु बड़ा सहारा लोगों, बंदे का रखवाला है। जहाँ गुरु का ज्ञान वहाँ ना भरमों का अंधियारा है। ये सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने संपूर्ण हरदेव बाणी शब्द नंबर 53 में कहा है, जहाँ गुरु का ज्ञान वहाँ ना भरमों का अंधियारा है। आत्मा को जो रोशन कर दे वो सच का उजियारा है। जहाँ गुरु का ज्ञान वहाँ ना टिक सकता अभिमान है। जहाँ गुरु का ज्ञान वहाँ ना, जहाँ गुरु का ज्ञान वहाँ बस रहता एक भगवान है। जहाँ गुरु का ज्ञान वहाँ पर होती नहीं विषमता है। जहाँ गुरु का ज्ञान वहाँ पर रहती सदा ही समता है। जहाँ गुरु का ज्ञान वहाँ ना झूठ का व्यापार है। कहे हरदेव सदा ही होता सच का कारोबार है। ये सच का दरबार है तो यहाँ सच का ही कारोबार होता है। इस दर पर झूठ नहीं चलता, इस दर पर सच के ही बातें होती हैं, सच्चाई की बातें होती हैं।
और सतगुरु के दर पर जो आ जाता है उसके सारे भरम भुलेखे सब दूर हो जाते हैं। ये आत्मा रोशन हो जाती है, क्योंकि वो इस सच को जान लेता है, इस परम पिता परमात्मा को जान लेता है, वो ये ज्ञान रूपी रोशनी को पा लेता है। इन ज्ञान चक्षुओं से ज्ञान रूपी जब रोशनी मिल जाती है तो अंधेरा अपने आप ही दूर हो जाता है। जिसके जीवन में ये ज्ञान का सूरज, ये ज्ञान की रोशनी उदय हुई, उसके जीवन में ही उजाला आया है। ये मन के अंदर से वहमों भ्रमों को दूर करके ये अंधियारा दूर हो गया, वहम भ्रम निकल गए, अंधियारा दूर हो गया। और जब ज्ञान रूपी रोशनी मिली तो सही और गलत का भी पता चल गया, और ये भी पता चल गया कि अविनाशी कौन है, अविनाशी कौन है। और ज्ञान का सूरज जब उदय हुआ तो राह नज़र अब आई है, तो रास्ता भी नज़र आने लग गया कि हमारी मंजिल कौन सी है। जब मंजिल मिल गई तो फिर भटकना कैसा। फिर अपने इस आत्मा ने इस निज स्वरूप को पा लिया, इस आत्मा ने इस परमपिता परमात्मा को पा लिया, इस आत्मा को अपने घर का पता चल गया, तो फिर इसकी भटकन ही सतगुरु ने ख़त्म कर दी। जैसे अब हमें अपने अपने घरों का पता होता है, हम कहीं भी चले जाते हैं तो वहाँ से हम सीधे अपने घर पहुँच जाते हैं, क्योंकि हमें अपने घर का पता है। इसी तरह सतगुरु ने हमारी इस आत्मा को इस घर की, इस निज, इस असली घर की पहचान करवाई है। तो ये आत्मा का जन्म मरण का सारा चक्कर सतगुरु ने ख़त्म कर दिया, आत्मा की भटकन समाप्त कर दी। लेकिन समाप्त कैसे की? जब सतगुरु की शरण में आए, इस निरंकार को देखा तो रूह गदगद हो गई। इस आत्मा को पति परमात्मा मिल गया तो इसके सारे जो भरम भुलेखे थे वो सतगुरु ने दूर कर दिए। और ये आत्मा कह उठी, पायो री मैंने पायो री, राम रतन धन पायो रे, वस्तु अमोलक दी मेरे सतगुरु, कर कृपा अपनायो रे। ये बात मीराबाई ने जब इस भगवान को पाया, इस निरंकार को पाया, तो उसने आवाज़ें लगा लगा कर कहा कि पायो रे मैंने राम रतन धन पायो रे, वस्तु अमोलक दी मेरे सतगुरु, कर कृपा अपनायो रे। मेरे इस निरंकार की मुझ पर कृपा हुई, सतगुरु की शरण में आए, सतगुरु ने मुझे इस ब्रह्म ज्ञान से जोड़ा और मेरे जीवन में आनंद आ गया। वाकई में ही संतों महापुरुषों जिन्होंने भी इस ब्रह्म ज्ञान को पाया है और उनको ही पता है कि आनंद क्या होता है। जैसे कहते हैं कि जिसने गुड़ खाया होता है उसे ही पता होता है कि गुड़ की मिठास कितनी होती है। इसी तरह कहते हैं कि जब कोई इंसान प्यासा होता है, वो पानी पी लेता है, उसकी प्यास बुझ जाती है तो उसे बड़ा आनंद आता है। जब किसी को भूख लगती है, वो खाना खा लेता है तो उसे बहुत आनंद आता है। उसे पता होता है कि इस पेट की भूख का आनंद क्या है। वो जब खाना खा लेता है, उसका पेट भर जाता है तो वो बहुत खुश हो जाता है। इसी तरह जब इस आत्मा को ये परमात्मा मिला तो ये आत्मा भी तृप्त हो गई कि वाह सच्चे पातशाह, मेरी आत्मा की जो भूख है हे सतगुरु तूने मिटा दी। एहसान जो कीते पूरे सतगुरु कर्जा नहीं चुका सकदा, कहे अवतार गुरु दा कर्जा जन्म जन्म नहीं ला सकदा। हाय सतगुरु के इतने एहसान हैं हम पर, हम सतगुरु के एहसानों का कर्जा नहीं चुका सकते। हम सतगुरु के आभारी हैं कि सच्चे पातशाह आप जी ने हमें बख्शा है, आप जी ने हमें अपने चरणों से जोड़ा है, नहीं तो हम ऐसे ही रुलते फिरते, कोई बात ना पूछता, हम तो ऐसे ही रुलते फिरते रहते। सच्चे पातशाह जो भी आपके वचन आए हम इन वचनों को संभाल पाएँ। कहते हैं कि जब जग की शोभा वो बनते हैं जो गुरु वचनों पर चल पाएँ, जो गुरु वचनों को अपनाएं। ये नहीं कि सुना लिया सुन लिया, नहीं, गुरु वचनों को अपने अमली अमली जामा देना है। इसको अमल रूप में अगर हमने अपना लिया तो फिर कहते हैं कि वही जग की शोभा बनते हैं जो गुरु वचनों को अपने जीवन में अपनाते हैं। सच्चे पातशाह आप जी के चरणों में अरदास है कि हमें इन वचनों को मानना आ जाए, हम इन वचनों को अपनी झोली में संभाल कर रखें, संभाल कर रखें और इनको अपनाएं, ताकि संसार में जहाँ भी जाएं तो लोग यही कहें कि वाकई में ये सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज के गुरसिख हैं, सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज के सत, सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज के प्यारे प्यारे बच्चे हैं। हम सतगुरु माता जी फ़क्र से ये देखें कि वाकई में ही मिशन का नाम ऊंचा हो रहा है। हमारे कर्म देखकर ही दुनिया वाले कह सकते हैं। सतगुरु के चरणों में यही अरदास है, सच्चे पातशाह सतगुरु ऐसे बनूं मैं निरंकारी, जाने कर्मों से दुनिया सारी। हमारे कर्म इतने अच्छे हों कि कर्मों से ही जाने जाएं। और आज सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज भी यही चाह रहे हैं कि हर एक गुरसिख रोशन मीनार हो, हर एक गुरसिख चलता फिरता पूजा स्थल हो।
जैसे कहते हैं कि एक बार किसी महापुरुष ने जूस वाले को कहा, किसी महापुरुष ने जूस वाले को कहा कि मुझे जूस बना दो दो गिलास, मैंने मंदिर में देने हैं, मंदिर में देने हैं। तो आगे से जब उसने जूस के दो गिलास तैयार कर दिए तो वहीं पर ये दो संत महात्मा उनके साथ थे। उन्होंने संत महात्मा को जूस के गिलास पकड़ा दिए, पियो संतो महापुरुषों। तो वो जो जूस वाला था वो देखकर हैरान हो गया। वो संत महात्मा से कहता है, आप तो कह रहे थे कि मैंने मंदिर में लेकर जाने हैं, मंदिर में देने हैं, तो ये तो इंसान हैं। उन्होंने कहा कि यही तो हमारे मंदिर हैं, चलते फिरते हमारे ये मंदिर ही तो है, ये हमारे पूजा स्थल ही तो है। हमें सतगुरु ने यही तो कहा है कि इंसान की सेवा ही सबसे बड़ा कर्म है, इंसान की पूजा ही सबसे बड़ा कर्म है और, और इस परमपिता परमात्मा को पाना ही सबसे बड़ा धर्म है, जिसके लिए यह मनुष्य जन्म मिला है। आओ साध संगत जी, सतगुरु माता जी से यही अरदास करें, सबके भले के लिए अरदास करें कि सच्चे पातशाह सब दा भला करो भगवान, सब दा सब विधि हो कल्याण। सर्व संतु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चिनं दुख भागवे। सच्चे पातशाह सारे सुखी हों, किसी को भी किसी प्रकार का दुख ना हो, सभी के दुख दूर भाग जाएं। सच्चे पातशाह ऐसी मेहर वाली नज़र आप जी हर एक जीव के ऊपर रखना। तेरा रूप है ये संसार, सबदा भला करो करतार। साध संगत जी, दासी दो मिनट के लिए सिमरन भी कराएगी, आप सभी ने मिलकर साथ देना है। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरबचन अवतार जी की जय। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji. सच्चे पातशाह। हाँ संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.